नमस्कार बच्चों, मैं अमरनाथ झा आपके समक्ष क्लास सिक्स का वर्कशीट संख्या थर्टी एट लेकर उपस्थित हूँ। ये वर्कशीट दिनांक 23 फरवरी 2021 के लिए है। ये इसमें जो आपको इस वर्कशीट के अंतर्गत बताया गया है पूर्णांकों का। अब सबसे पहले पूर्णांक क्या होता है एक बार हम रिवीजन कर लें तो अच्छा रहेगा। पूर्णांक होता है, देखिए आप जो जितनी भी संख्या एक बार देख ले, एक दो तीन चार संख्या होती है, अनंत तक जाती है। इसमें जीरो और लग जाता है तो यह पूर्ण संख्या हो जाती है। और इधर माइनस वन माइनस टू इधर और बढ़ती जाती है अनगिनत तक, तो ये हो जाती है पूर्णांक। तो इस तरह से यानी हमने क्या सीखा, zero one two three four यानी दोनों साइड हो। यहाँ पे जैसे जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, इधर अनंत तक, और इधर माइनस वन माइनस टू, इधर भी अनंत तक। तो ये हो गया पूर्णांक। अब उसके बारे में हम यहाँ पे जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आइए देखते हैं वर्कशीट में जो दिया हुआ है उसकी ओर चलते हैं। यहाँ पे कहता है जब हमारे पास दो धनात्मक पूर्णांक हो तो हम जोड़ते हैं। दोनों धनात्मक हो, दोनों में कई बार जैसे लिखा होता है फोर प्लस फाइव, तो इसमें कुछ भी नहीं है चिन्ह, तो इसका भी मतलब धनात्मक है। यदि कुछ भी नहीं है जिसके पीछे वो भी धनात्मक होता है। तो चार प्लस पाँच को लिखा गया, दोनों धनात्मक है तो नौ, ठीक है। और यहाँ पे पाँच चार प्लस पाँच होना चाहिए, तो इसी तरह तीन प्लस दो का लिखा गया तो दोनों प्लस है तो तीन दो पाँच होना चाहिए। अब हम तब भी जोड़ते हैं जब हमारे पास दो ऋणात्मक पूर्णांक हो, यानी दो नेगेटिव हो, ऋणात्मक हो तो भी जोड़ते हैं, लेकिन चिन्ह वही देते हैं जो दोनों के पास है, ठीक है। दो और एक तीन, तो माइनस का तीन होगा। और जब हम एक धनात्मक पूर्णांक और एक ऋणात्मक पूर्णांक को जोड़ना हो तो हमें संख्याओं, इन पूर्णांकों के संख्यात्मक मानों को देखकर घटाना चाहिए, परंतु साथ ही वही चिन्ह लगेगा जो बड़ी संख्याओं में लगा हो। दोनों संख्याओं को आप प्लस माइनस को छोड़ करके जो बड़ी संख्या दिखे उसमें से छोटी संख्या घटा ले और चिन्ह वही दे जो बड़ी के पास है, उसी को ध्यान में रखते हुए। अब देखिए ये प्लस यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है प्लस फोर और माइनस सेवन, दो अलग अलग चिन्ह है। पहले इसको एक ब्रैकेट से तो निकालिए। यहाँ पे दो चिन्ह एक साथ है तो एक साथ नहीं रखना है, इसको सेपरेट करना है। तो प्लस फोर के लिए तो हम कुछ नहीं लगाते हैं, तो प्लस फोर, और यहाँ पे देखिए प्लस और माइनस दोनों हैं, तो यहाँ पे प्लस और माइनस मिल करके माइनस हो जाता है, माइनस सात। हमने कहा बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाइए, बड़ी संख्या सात दिख रहा है, सात में से चार कम कर दिए तो तीन हो गया। और चिन्ह कौन सा देंगे, जो बड़ी संख्या के जस्ट पीछे लगा होगा, यानी ये ये इसका चिन्ह है और ये इसका चिन्ह है, तो बड़ी संख्या का चिन्ह क्या है, माइनस थ्री, ठीक है। और संख्या युग्म, संख्या युग्म जैसे पाँच और माइनस पाँच को आपस में जोड़ने पर शून्य प्राप्त होता है, तो ऐसी संख्या दूसरे संख्या का योज्य प्रतिलोम कहलाता है। यानी जो संख्या है उसको उसी संख्या के ऋणात्मक से जोड़ा जाता है तो वो जीरो हो जाता है। यानी किसी संख्या में क्या जोड़ा जाए कि जीरो हो जाए तो वो उसका योज्य प्रतिलोम होता है। जैसे तीन में क्या जोड़ा जाए कि शून्य हो जाए, तीन में माइनस तीन जोड़ा जाए तो शून्य हो जाएगा, तो माइनस तीन उसका योज्य प्रतिलोम हो गया। इसको समझने के लिए एक और बात आपको बताऊं। देखिए, यदि पहले दो अंकों के बीच में दो चिन्ह इकट्ठा नहीं रहना है। अब जैसे प्लस है और इसके बीच में माइनस है लगा हुआ, जैसे यहाँ पे प्लस एक बार लिखते हैं, प्लस और माइनस थ्री ऐसे लिखा हुआ है, तो इसका मतलब हुआ ये दोनों चिन्ह इकट्ठा नहीं रहना है। तो इसके लिए बता देता हूँ, प्लस और माइनस माइनस थ्री हो जाएगा। और दूसरा ये, यदि दोनों के बीच में समान, दोनों के बीच में अंक है या तो समान चिन्ह वाले को हम जोड़ेंगे, प्लस करेंगे, और असमान चिन्ह वाले को हम घटाएंगे, घटाएंगे, और सारे में चिन्ह वही देंगे जो बड़े वाले के पास होता है। सा एक चीज ध्यान रखिए, जो सब में हम वही जो बड़े वाले के पास होता है, यानी कि इसमें भी प्लस का ही चिन्ह आएगा और इसमें यदि माइनस है तो माइनस ही चिन्ह रहेगा, और इसमें घटाते हैं तो जिसका बड़ा वाला अंक जिसके साथ हो तो वो चिन्ह लगेगा। तो ध्यान रखिए, समान चिन्ह में हम प्लस करेंगे और असमान चिन्ह में हम माइनस करेंगे, और चिन्ह वही देंगे जो हमेशा एक ही चीज ध्यान रखिए, चिन्ह वही देंगे जो बड़े वाले के पास है। तो आइए अब हमेशा की तरह आपको वर्कशीट में कुछ करने के लिए दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए सात में उसी संख्या का ऋणात्मक घटाया जाता है। तो मैंने अभी बताया जैसे सात है, यहाँ पे दो चिन्ह एक साथ है, तो यहाँ पे ये कर लीजिए प्लस माइनस है, माइनस हो जाएगा तो इसका वैल्यू जीरो आ जाएगा। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें दिया हुआ है फाइव, तो फिर वहाँ पे भी मैंने बोला पाँच और ये प्लस माइनस माइनस और बारह, तो हमने क्या बोला जो कि बड़ी संख्या अब दो असमान है, ठीक है, असमान चिन्ह है, तो असमान चिन्ह के लिए हम घटाएंगे और चिन्ह वही देंगे जो बड़े वाले के पास है। तो इसमें से घटाए तो सात आया और बड़ी संख्या के पास माइनस है तो माइनस लगाए, ठीक है, दूसरे का ये हो गया। अब तीसरा कहता है माइनस फाइव और माइनस माइनस नाइन, यहाँ पे है तीसरा है माइनस नाइन और प्लस एट प्लस फाइव, तो क्या करें, ये पहले दो को इकट्ठा कर ले तो समान चिन्ह को पहले जोड़ लें तो आठ पाँच तेरह हो जाएगा, तेरह और आ, में से नौ गया, यहाँ पे हो जाएगा माइनस नाइन और ये तेरह हो जाएगा। तो इसमें से करने पे क्या होगा आपके पास, तेरह में से नौ गया, बड़ी संख्या कौन सी है, तेरह, तेरह बड़ी संख्या, तो तेरह में से नौ गया तो चार आया, और बड़ी संख्या क्या है तेरह, उसका चिन्ह क्या है प्लस, तो प्लस लगाएंगे। इसी तरह अगला दिया हुआ है आपके पास माइनस बारह और माइनस बारह, इसमें भी देखिए माइनस ट्वेल्व और प्लस माइनस है तो इकट्ठा हमने कर लिया तो माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। यहाँ पे ज़्यादातर बच्चे क्या करेंगे, जीरो लिख देंगे, लेकिन वहाँ पे गलती हो जाएगी। आपको ये पहले बता दिया जो कि दो समान चिन्ह, दो चिन्ह एक साथ हो तो उसको पहले हटाइए। तो प्लस माइनस माइनस, तो माइनस बारह और माइनस बारह, तो दोनों का वैल्यू क्या हो जाएगा, दोनों समान चिन्ह वाले को हम जोड़ते हैं तो चौबीस और जो बड़े वाले यानी दोनों में इकट्ठे बराबर ही है तो माइनस ट्वेंटी फोर आएगा। अगला देखते हैं, पांचवा कह रहा है माइनस एक, माइनस ग्यारह और माइनस दस का वैल्यू आपको ज्ञात करना है। तो जैसे माइनस एक और प्लस माइनस तो माइनस ग्यारह हो जाएगा और ये प्लस माइनस यहाँ भी माइनस टेन हो जाएगा, तो तीनों समान चिन्ह वाले हैं तो इस सबको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी टू और चिन्ह वही देंगे जो बड़े वाले के पास होगा, माइनस ट्वेंटी टू। अब हम अगला सवाल देखते हैं। इसमें कह रहा है, जो दूसरा है उसमें कह रहा है दूसरा सवाल 125 और 124 का योग ज्ञात कीजिए, माइनस 124 तो 100 पहले लिख लीजिए, प्लस और माइनस 124 120। अब इसको करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 125 और प्लस माइनस माइनस 124, तो इसकी वैल्यू एक हो जाएगी। जल्दबाजी ना करें और आ, सोच समझ करके आंसर देंगे तो गलत नहीं होगा। हमने क्या बोला था, बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाएंगे तो 125 में से 124 घटा दिए और चिन्ह बड़े वाले का दिए। इसी तरह कह रहा है तीन का योज्य प्रतिलोम, तो तीन में क्या जोड़ा जाए, तो तीन है ना, जीरो बनाने के लिए तीन में माइनस तीन जोड़ा जाएगा तो ये होगा। इसी तरह यहाँ पे माइनस चार है तो इसका इसमें चार जोड़ा जाएगा तो ये हो जाएगा योज्य प्रतिलोम। इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे जैसे दिया हुआ है माइनस सात, माइनस सात और फिर प्लस माइनस तो इकट्ठा करेंगे तो दोनों चिन्ह तो हटाएंगे तो माइनस एट और प्लस माइनस यहाँ पे भी ये दो चिन्ह एक साथ है तो माइनस पंद्रह हो जाएगा और प्लस तीस। तो माइनस वाले को पहले दो कोई करे तो आठ सात पंद्रह और फिर पंद्रह पंद्रह तीस तो माइनस तीस तीनों के पास और प्लस तीस तो ये जीरो हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।